इसी बीचे को और बड़ी खबर से हम आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं को और एम जानकारी बतारें GMC ने एडवाईजरी जारी की है तो गंटंडर दिवस परेज को लेकर एडवाईजरी जारी की गई है DMRC की तरफ से तो कुछ स्टेशनों को कुछ स्टेशनों में मेट्रो स्टेशन के लिए एंट्री और एग्जिट स्टेशन बंद कर दी गएं डिली मेट्रो की सभी पार्किंग भी बंद कर दी का फैसला किया गया है DMRC की तरफ से 25-26 जन्वरी को ये पार्किंग बंद रहेंगी तो इसकी बड़ी कबर मापको बता रहें जो की दिली से आ रहे है 26 जन्वरी दोपहर दो बजी तक दिली में एंट्री बंद रहेगी डिली मेर्टो में तो स्वक्की बड़ी कबर दिली से आ रहे है दिली मेर्टो को ये को लेकर कि पुशासन अलाच हो चुका है गंतल दिवस को लेकर के एड़वाइसरी जाली की गई है DMRC की तरफ से जहां पर कुछ स्टेशनों के लिए एंट्री और एंग्सिट गेट बंद करने का फैसला लिया गया पिशासिन की तरफ से और ऐसे में दिली मैट्रों के सभी पार्किंग स्टेशन को भी बंद करने का फैसला लिया गया और आपको बता दे कि 25-26 जन्वरी को ये पार्किंग बंद रहेगी और बताया जो रहा है क पार्किंग बंद करने का जीमर्सी की तरफ से पैसला किया गया है तो जो लोग दिल्ली मेट्रों से सफर करते हैं ये खबर उनके लिए बेहत मैत्वपूर्ण है कि जीमर्सी की तरफ से पैसला गाइडलाइन जारी की गई है गंतंत्र दिवस को लेकर के 26 तारिक को गंतंत्र दिवस मनाया जाएगा और इसी को लेकर के प्रशासन की तरफ से लॉइन ओर्डर्स ताकि सही रूप से सुचारू रूप से चलते रहे और इसी के लिए प्रशासन की तरफ से इंतिजाम किये गए हैं और DMRC की तरफ से एडवाईजरी जारी की गए जहांब दिली मेट्रो को कि कुछ स्टेशन को एंट्री और एक्जिट गेट्स को बंद करने का प्रशासन की तरफ से फैसला किया गया है ताकि किसी तरह की परिशानी को इस सामने ना सके और इसी को लेक परजे के बाद एंट्री और एक्जिट गेट्स खूल सकते हैं तो इस वक्त की बड़ी जानकारी हम आपको बता रहे हैं जो की दिली से आ रही है दिली में सफर करने वाले लोगों के लिए ये जानकारी बहुत मैत्वण है